नमस्कार दोस्तों मैं आशी जा स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल एस गंफिर बिल्टेक प्रैविट लिम्टेट पे दोस्तों बहुत ही कफायती रेट में आपके लिए ये 2BHK का फ्लेट मैं लेके आया हूँ जिसके कार्पिट एरिया की बात करें तो 50 गज का कार्पिट एरिया है बिल्डप एरिया एरॉंड आपका 60 गज का जो है निकल के आता है 20-45 का जो है ये layout है total plot area की बात करें तो 100 square yard का total plot area है जिसमें एक floor पे दो unit बने हुए है 50-50 yard के दोस्तों इसके साथ ही जो है गाड़ी parking की facility available है free hole builder flat रहने वाला है जिस पर की 82-90% आपको loan की facility मिल जाती है और metro की distance की बात करें तो द्वार का मोर metro station यहां से एक किलोमेटर की distance पे रहने वाला है इसके साथ ही दोस्तों price की बात करें तो price जो है 24 और 30 लाख रुपे का जो है affordable price range हमने आपके लिए निकाला है 2BHK का देखते हैं flat की पूरी वीडियो और चलते हैं building के front elevation पे 002 001 003 00-02 001 002 00 00 दोस्तों आचुके हैं अपने पैसेज और लॉबी एरिया में यहां से आपका जो है स्टेर है यह एक पैसेज एरिया है जैसे कि मैंने आपको बताया था नीचे फुली पार्किंग है यहां पर लिफ्ट की फैसलिटी आपको मिल जाती है और जो अपना लॉबी एरिया इसमें प्रॉपर हमने दस्तों दूपर तक टाइलिंग का वर्क किया है और दो यूनिट एक फ्लोर पे है और जो फ्रंट एंड बैक की यूनिट है तो आते हैं हम अपने सेंपल फ्लैट में जो आपके लिए हमने रेडी किया है काफी स्पेसियस जो है और काफी डिजैनबल जैसे बोड साइड हमने बहुत प्यार असा जो है सेंगल साथ के लिए लेकर इसमें लगाके दे रहे हैं इसके साथ ही फॉल्स लिंग की बात करें तो काफी हैवी फॉल्स लिंग एलेडी लाइक स्कॉप लाइट के फिटिंग आपको मिल जाती है और यहां पर आपको जो है एक आपको मिल जाता है काफी सांदार्स हैं लीचे टाइलों की बात करें तो दोवाजो की डिजितल विट्रिफाइड टाइल है जिसकी ग्वासी कभी निग आती है इसके साथ ही इसमें जो वोडन वर्क भी हमने किया है इंटेरियर कंपनी के थूरू इसमें वोडन का वर्क और वो टाइली से इस तरह से मैचे है जो बिलकुल डिसेंट लुक आता है इसमें इंटेरियर वर्क है इसके साथ ही आप देख सकते हैं लेडी पैनल का वर्क किया है काफी डिजाइन बल जो है यह एलेडी पैनल आपको दिख रहा हुगा इसके साथ ही यहां पे इस्पली नेशनल लाई रहने वाली है तो दोस्तों आपके जो लिविंग एरिया स्के साथ ही आप देख सके यह वाज आता है जो कॉमन वाज्व हैं आपका साथ चेक ओपन वाश्रों है जिसमें की यहां पर ओल हैंगंग सीसमें हमने आपको वेस्टन सीट मिल जाता है घीजर का प्रो के साथ और नीचे की टाइलिंग की बात करें तो एंटेस की टाइल यूज कर रहे हैं और ग्रॉस वेंटिलेशन के लिए यहां पर साफ भी दिया हुआ है और यहां पर आपका जो एक्जॉस्ट इस्टॉल हो जाएगा दोस्तों काफी स्पेसेस यह आपका कॉमन वाश्रूम रहने वाला है इसके साथ ही जो किचन है आपका देख सकते हैं एल सेप में आपको किसन मिल जाता है चार फूट ओपर तक ट्रैलिंग का वर्क हमने किया है और ब्रॉन सेड में डवल ग्रिनाइट इसमें हम यूज कर रहे हैं बोस साइड आपका वाइट और ब्रॉन में जो लगा रखी दी कंस्रुक्शन के टाइम में ही वहाँ पर हमने इसको एडज्वाइंड कर दिया है तो दोस्तों काफी स्पेशियस और डिजाइन बल जो है आपका ये आपका सेमी मॉडलर किचन है इसके साथ ही आते हम अपने फर्स बैडरूम में जो कि हमारा मास्चर बैड सेप में आपके लिए वार्ड्रो बनाके दिया है इस पेस को ध्यान में रखते हुए और मिड में आपका जो है इसली 6x6 का बैड आ जाएगा और वाल विपर का भी हमने कस्टमाइज वाल विपर आपके प्रसंद से यहां पर लग जाएगा इसके साथ ही आप देख सकते है यहां पर ड्रेसिंग के लिए भी हमने स्पीस दिया हुए है इसमें पदले में ही हमने ग्लास लगा के आपको दे रहे हैं और यहां पर सेल्फ समान मेकप की टिन सब के लिए हमने यहां पर जगे दी हुई है तो दोस्कों इक वार इस रूम का भी जो है ऑवरॉल आप यू बोर्चों को इसमें मिलेगा तो आजोके हम अपने एटाइच Nich इसमें भी आपको वाल तुवाल दस्टूट उपर डिस्टर्विटरिफाइड टाइल मिल जाता है यहां पे आपको वाल हैंगी वाल मॉन्टेश सीट मिल जाती है गीजर का प्रोविजन है क्रॉस वेंटिलेशन के लिए यहां पे साफ दिया हुआ है एक्जॉस्ट आपका यहां पे इसली इंस्टॉल हो जाएगा तो दोस्तों यहां आपका मास्टर बैडरूम है दस्टर जसका जो इसका डैमेंशन का साइज है और बैड लगने के बाद भी आपको प्रोपर स्पेस इसके साथ ही विंडो का प्रोवीजन हमने दिया हुआ है प्रॉपर विंडो इसी आपकी यहां पे इंस्टॉल हो जाएगी और विंडो के लिए यहां पे अमने ग्रिल भी और जो एक पल्ला है उसमें जो है आम ग्लास यूज कर रहें और नॉर्मल वॉल पे एशन दोल पे प्लास्टिक पेंट में जाता है और जितने भी आपके जो है गेट है उसमें आपको सभी में फ्लस्च दूर का फ्लस्च दूर हम आपको लगा के दे रहें दोस्तों एक वार इस रूम का भी आप आप आवराल व्यू देखिए इसके बाद हम आएंगे अपने नेक्ष किसस रहने वाला है दस भाई दसकर इसका डामेंशन है जिसमें कि आप देख सकते हैं इस वाल पे पूरा जो है वुडन का हमने काम किया है इसमें बस आपको बैड लगाना है जो सिराना है वो पहले ही इसमें हमने आपको लगा के दे रहें छे भाई छे का इसली बैड आ ज जाते दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था जो 20-45 लेयॉट है इसमें कि दोनों बैडरूम आपके जो है फ्रेंट साइड में है प्रॉपर वेंटलेशन और नेशरल लाइट की जो है ठिकत आपको दोनों बैडरूम में नहीं रहने नहीं रहने वाली है तो यहां पे भी आपको प्रॉपर विंडो का प्रोविजन है विंडो इसी आपके इजली इंस्टॉल हो जाएगी यहां पे और विंडो का हमने प्रॉपर प्रोविजन दिया हुआ है तो दोस्तों यह रूम का भी ओवराल वीव आप देखिए इसके साथ ही जो यह बैडरूम है आपका वह बालकनी से उपन हो रही है तो आप बालकनी में भी आएंगे तो यह काफी स्पेसेस आपकी बालकनी है जिसमें कि यहां पे हमने एलेक्टिक पॉइंट गी हुई है यहां पे एक टैब आपका लगना है एक टैब लगेगा और यहां पे आप वाशिंग मसीन अपना यूज क सकते हैं इसके साथ ही 304 की SS की हम रेलिंग इसमें आपको दे रहे हैं जैसे कि आप गली ही देखेंगे तो बिल्कुल नीट एंड क्लीन गली है प्रॉपर गैस पाइपलाइन की फिटिंग है और काफी डिसेंट जो है इसकी जनेट्री और लोकालिटी रहने वाली है मैट्र से मात्र जो है आपको एक किलोमेटर के डिस्टेंस में अफोर्डबल प्राइज रेंज में और रेइस्टर प्रोपर्टी इस पे की 82-90% लोन की फैसलीटी अब लेबल है दोस्तों लिफ्ट के साथ गाड़ी पार्किंग के साथ मात्र 24 और 23 लाक रुपे में तो दोस्तों देर किस बात की जल्द से जल्द अपने सपनों का घर लें एस गंबिर बिल्टिक प्रेविट लिम्टेट के साथ मिलते हम अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार झाल